नमस्ते मादमिक निजरे में आपका स्वागत है चलिए आज हम मादमिक जिगरफी का फास्ट इनिट टेस्ट देते हैं यह मादमिक निजरे के तरफ से पहला सेट है यहां पर हम कहा दें कि मादमिक निजरे के तरफ से तीन सेट दिया जाएगा यह पहला सेट दो सेट और मैं कर दे दोंगा, एक सेट उसके बाद दी तो तीन सेट हम एक एक दिन बाद दे देंगे, उसके बाद दुसे सब्जेट का, चलिए पहला सेट का टेस्ट देते हैं, पहला, जी स्क्रिया दुआरा भूभाग क्यों चाए में भृधी होती है, उसे कहा जाता है, जिस क्रिया द्वारा भूभा की उचाए में अब्रिधी होती है उसे कहा जाता है क अधी ब्रिधी दुसरा प्रश्ण पंजा का डेल्टा की उत्पती होती है निल नदी के मुहाने हांगो नदी सिंधू नदी मिसिसिपी मिसोरी नदी के मुहाने में पंजा का डेल्टा की उत्पती होती है मिसिसिपी मिसोरी नदी के मुहाने में अगला भारत का सबसे छोटा राच्य है क सिक्किम ख थ्रिपुरा ग कोवा ख मिजरव भारत का सबसे छोटा राज्य है गोवा चौथा सिवालिक हिमाले के गिरिपद्य भाग में कंकर पत्थर द्वारा जिस मैदान का निर्मान होता है हुआ है उसे कहा जाता है क खादर ख भांगर ग भावर ख बेद सिवालिक हिमाले के गिरिपद्य भाग में कंकर पत्थर द्वारा जिस मैदान का निर्मान होगा है उसे भावर करते हैं अबला चंदन लकडी के ब्रीच पनकते हैं क सदा बाहर बंद में ख कोणधारी बंद में ग पतजर बंद में ख मेक्रोब बंद में चंदन लकडी के ब्रीच होते हैं पतजर बंद में अगला जिस वीधी द्वारा प्राकिर्तिक कारक भोप रिष्ट के उपर कारे करके पिर्तिवी की सता पर परिवर्तन करते हैं उसे काते हैं क बहरजाद प्रक्रिया ख अंतरजाद प्रक्रिया ग भो संचलन ग परवतों की उत्पति की प्रक्रिया जिस वीधी द्वारा प्राकिर्तिक कारक भोप रिष्ट के उपर कारे करके पिर्तिवी की सता पर परिवर्तन करते हैं उसे का बहरजाद प्रक्रिया करते हैं लवन युक्चटानों की उपर नदी का मुख के अपरदन का रहे है भारत का सबसे नया गठित राज्य है भारत का सबसे नया गठित राज्य है इस तरह आठ प्रश्ण किन विकल्पों में से सही उत्त चिनित किजिए यह पुरा हुआ अब आगे करते हैं विवाग ख दो का एक निमलिखित में सही कथनों के आगे टी और गलत कथनों के आगे एफ लिखिए पहला पवन का कारिया मरुस्थलिय चित्र में अधिक क्रियासील है टी सही बात है दुसरा नदी का उदगम हीम रेखा के उपर से होता है गलत एफ अगला सठिक सब्दों से रिक्तस्थान की पूर्टी करे पहला एसकर का निर्मान हीमानी के रिक्तस्थान कारिद्वारा होता है अगला विभीन प्रकार के बाय बलो द्वारा भूमी के समतली करण को कहते हैं विभीन प्रकार के वाय बलो द्वारा भूमी के समतली करण को क्या कहते हैं उत्तर आपका परियायन या यूँ कह की आपका तल संतुलन भी पोलते हैं तल संतुलन या परियायन भारत में आवस्थित हिमाले की सबसे उची चोटी कौन है भारत में आवस्थित हिमाले की सबसे उची चोटी का नाम क्या है उत्तर कंचन जंगा अगला नर्मदा नदी की परसीद जल परपात का नाम बताओ धुआधार जल परपात चली में लिख देता हूँ ये रभ भारत में आवस्थित हिमाले की सबसे उची चोटी का नाम कंचन जंगा अब लिख लीजेगा ध्रुवाँ धार जल परपार ध्रुवा धार धहा पर छिठो प्रत चंदरमिन्दु अध्रुवा धार अगे 22 से 22 को मिला ये मरुद्यान केंद्रय क्रिसी अनुशनधान केंद्रण इधर दिया है टॉर्नाडो, मरुस्थलिय आवाज छेत्र, पूसा, बार का मैदान, मरुद्यान, मरुद्यान का अपका होगा, मरुस्थलिय आवाज छेत्र, मरुस्थलिय आवाज छेत्र को मरुद्यान का जाता है, केंद्र क्रिसी अनुसंधान केंद्र का नामे आपका पू हो गया अब आगे अब इभाग गा दो नमर का है ये तीन नमर का पाँच ये बड़े प्रश्ण है आप खुद से कल लिजेगा ये पर देरान दून क्या है इसके बाद है दच्छिन गोलार्द के दो उस नमरस्तलों के नाम बताओ इवाग गा भेर पीट सेल एवं ड्रमलीन में अंतरिस पस्ट करें भारत की पश्चमी वायनी नदियों के मुहाने पर डेल्टा का निर्मान क्यूं नहीं होता है भारत की पश्चमी वायनी नदियों के मुहाने पर डेल्टा का निर्मान क्यूं नहीं होता है हिमानी अपर्दन से बनी तीन अस्थालाकृतियों का वर्नन सचित्र करें हिमानी आज़ा है हिमनत के अपर्दन से बनी तीन अस्थालाकृतियों का वर्नन सचित्र करें अगला है और आखरी भारत के किनी दो प्राकृतिक वनस्पत्ती छेत्रों के बितरन एवं विशेस्ताओं का वर्णन करें इस तरह पहला उनी टेस्ट का कोश्चन उड़ा हुआ आप इनका उत्तर किताब से कर लिजिएगा अच्छाओ चली इसको मैं बता दे रहा हूं छोटा सा है पर मैं बोल लाँगा आँगा आप सुन कर लिख सकते हैं दून क्या है करसे किताब में मिल जाएगा आपका दून क्या है तो मध्य हिमाले और सिवालिक हिमाले के बीच कई चौरी खातिया पाई जाती है चौरी खातिया पाई जाती हैं जिन्हें पष्चिं में दून कहा जाता है अगर दूर आजायगा न अब इसी को लिखेंगे इसी को ही पुरों में दूर खाता है मद हिमाले और सिवालिक हिमाले के बीच कई चौरी घाटिया पाई जाती है जिने पस्चिम में दून कथा पुर्वा में दुवार कहा जाता है इसका दो नाम बताना है तर्षिनी गुलार्द के दो उस्त मरस्तरों के नाम एक तो आठाकामा और दूसरा काला हरी जो मरस्तर है आठाकामा और काला हरी और मैं चल्से चल्से बता दूँ कि पहला इन्हें टेस्ट के लिए जो में तिन सेट दूँगा ना इन तिनों सेट को आप जरूर कर लिजिएगा यह माज़मी 2020 के लिए भी मौस इंपॉर्टन कोस्ट चैबल दूसरे सेट में धाले बात कर दो पन डिए सब्सक्षणिद बात कर दो रषे जर दो प्सक्षिए लिनता बात झाल झाल